देश के तमाम बड़े मुत्तों को सुलजाने वाली सुप्रीम कोट में चारो असंतुस्ट जजों को लेकर शुरू हुआ मामला सुलजने का नाम नहीं ले रहा है शुक्रवार को सुप्रीम कोट के चार जजों की प्रेस कॉनफरेंस के बाद रही असंतुस्ट जजों और मुक्य नयाधीश के बीच मतबेद को खत्म करने की कोशिश चल रही है लेकिन मामला बजाय सुलजने के और उलचता ही जा रहा है मंगलवार को भी सुप्रीम कोट में सुभा सभी जजों की आम बैठक में इस मामले को सुलजने की कोशिश की गई लेकिन बात नहीं बनी इसके बाद चीफ जस्टिस ने अपने चेंबर में भी चारो असंतुस्ट जजों से पंदरा मिनट तक बात चीट की जा सभी जज इस बात पर सहमत दिखे कि जुडिशरी अपने आंतरिक मामलों को हल करने में सक्षम है वहीं अटॉर्णी जनरल केके वेनु गुपाल का कहना है कि मामले को दो से तीन दिन में सुलजा लिया जाएगा उधर जस्टिस अरुन मिश्रा ने संगेत दिये हैं कि जस्टिस लोया की मौत की जाज का मामला दूसरी बेंच को जा सकता है